हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel anoop study में। आपका चल रहा है जो है कि अध्याय दस, जो कि आपका PERCENTAGE है, प्रतिशतता, जिसमें से इसके पहले वाले वीडियो में हम लोग पढ़े थे एक से लेकर जो है कि पंद्रह तक के प्रश्नों को, एक से लेकर के जो है कि पंद्रह तक के प्रश्नों को जो है का जो है कि सोल्यूशन हम लोग देखे थे। और अभी तक आप उसे नहीं देख पाए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहाँ से जाकर आप देख सकते हैं। तो चलिए आज हम लोग शुरू करेंगे प्रश्न नंबर सोलह से। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे प्रश्न नंबर सोलह से जो है कि प्रश्न नंबर अट्ठाईस तक के जो है प्रश्नों को हम लोग पढ़ेंगे कि कैसे जो है कि सभी का सोल्यूशन किया जाएगा। तो चलिए प्रश्न नंबर सोलह आपका यहाँ पर है और स्क्रीन पे जो है कि दिख भी रहा है कि प्रश्न नंबर सोलह में जो है कि कैसा, किस टाइप का आपका प्रश्न है। प्रश्न आप लोग पहले पढ़िएगा, उसके बाद सोल्यूशन हम जो है करा रहे हैं। करा है कि एक परीक्षा में सीता ने तीस प्रतिशत अंक प्राप्त किए तथा पचास अंक से अनुत्तीर्ण यानी कि फेल हो रही है। इस परीक्षा में राम ने चालीस अंक प्राप्त किया है तथा उत्तीर्ण होने के न्यूनतम अंक से बीस अंक अधिक प्राप्त किए, तो उत्तीर्ण होने के लिए न्यूनतम अंक, अंक कितना होगा, यानी कि आपको कम से कम आपका अंक कितना होगा कि वह जो है कि उत्तीर्ण हो सकता है। कौन? सीता। तो आपको सीता का जो है कि मान निकालना है कि सीता जो है कितना नंबर यदि ला देती है तो आपका जो है कि वह उत्तीर्ण हो सकती है। ठीक है, चलिए प्रश्न आप लोग देख लिए होंगे। तो कहता है कि एक, एक परीक्षा में सीता ने तीस प्रतिशत अंक, तो मान लेते हैं कि माना, मान लेते हैं कि न्यूनतम अंक कितना है यक्स, और ये कह रहा है कि जो टोटल आपका पूर्णांक है उसका तीस PERCENTAGE, तो x का यदि हम लोग तीस प्रतिशत निकालेंगे तो यक्स गुणे तीस बटा में कितना होगा, सौ। और समझिएगा सीता का है ना तीस PERCENTAGE, लेकिन कह रहा है कि सीता जो है पचास अंकों से फेल हो गई है, तो पचास अंक से जब फेल हो गई है तो इसका यदि हम लोग फाइंड करना है पहले ये कि आखिर में टोटल कितना अंक था, तो इसमें हम लोग पचास अंक पहले जोड़ देंगे। ठीक है, जितने से वह फेल हो रही है उतना अंक क्या करेंगे, जोड़ेंगे। आई इक्वल टू होगा जो राम है, राम के बराबर, तो राम क्या कह रहा है, राम का कितना है, कह रहा है कि अंक का चालीस PERCENTAGE, तो यह टोटल अंक यक्स का था न्यूनतम और इसका चालीस PERCENTAGE, तो चालीस बटा में कितना हो जाएगा, सौ। और जो है कि पासिंग नंबर कितना अधिक है, बीस अंक से, यानी कि जो है कि यह कह रहा है कि न्यूनतम अंकों से जो है कि बीस अंक अधिक, तो बीस अंक जब यह अधिक है तो बराबर करने के लिए इसमें से बीस क्या करेंगे, घटा देंगे, तभी तो पता चलेगा कितने अंक का था। चलिए अब यहाँ से हम लोग सॉल्यूशन करेंगे तो यह दस से दस का जीरो से जीरो कट गया, तो यह हो जाएगा थ्री एक्स बटा में कितना, दस, अब प्लस ये कितना हो जाएगा, पचास होगा बराबर, इसको इससे कटा देंगे तो यह चार एक्स बटा में कितना हुआ, दस हुआ, अब माइनस कितना हो गया, बीस। अब यक्स वालों को एक तरफ कीजिएगा, थ्री एक्स बटा में दस हो जाएगा, और ये प्लस में है इधर आएगा तो माइनस चार एक्स बटा में कितना, दस, बराबर आपका हो जाएगा बीस, इधर प्लस है इधर जाएगा तो कितना, माइनस सॉरी पचास है और इधर जाएगा तो माइनस पचास। क्लियर हुआ? आपको फाइंड करना है कि न्यूनतम अंक कितने अंक का था, ठीक है। चलिए तो यहाँ से आपका हो जाएगा। अब इसका सोल्यूशन करेंगे तो देखिए ये दोनों का हर बराबर है तो चार में से तीन घटेगा तो माइनस एक्स बटा में कितना हो जाएगा दस is equal to, ये दोनों जुड़ जाएंगे तो माइनस कितना हो जाएगा सत्तर, माइनस माइनस कट गया तो एक्स बराबर कितना हुआ सात सौ। यानी कि टोटल जो अंक था आपका कितना था सात सौ, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, यही जो x का मान है यदि इस सीता के मान में, ये जो x का मान है, हाँ सीता है ना, सीता के मान में यदि यहाँ पर हम लोग पुट करते हैं और जो जितना आपका मान फाइंड होगा वही जो होगा कि सीता का क्या होगा अंक होगा। तो इसमें हम लोग x की जगह पर रखेंगे 700, तो 700 रखेंगे तो बना क्या देखिए 700 गुणे तीस हुआ, अब बाटा में कितना हुआ 100, अब प्लस कितना है पचास है ना। अब यह जीरो से जीरो कट गया। अब देखिए तीन सात इक्कीस हुआ, दो सौ दस प्लस कितना पचास बराबर कितना हो जाएगा दो सौ साठ। यानी कि आपको जो है कि टोटल अंक कितना, प्रश्न क्या कह रहा था लास्ट में, कह रहा था कि उत्तीर्ण होने के लिए कितना अंक चाहिए, तो उत्तीर्ण होने के लिए न्यूनतम अंक, अंक आपका कितना चाहिए 260। यदि 260 उसका हो जाता है तो आसानी से जो है कि वह उत्तीर्ण हो जाती। यानी कि ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है, ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट है 260। क्लियर हुआ। चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर 17। तो देखिएगा प्रश्न नंबर सत्रह कह रहा है कि एक परीक्षा में 45 प्रतिशत विद्यार्थी हिंदी में, ध्यान से देखिएगा प्रश्न क्या कह रहा है, एक परीक्षा में 45 प्रतिशत विद्यार्थी हिंदी में तथा 35 प्रतिशत अंग्रेजी में अनुत्तीर्ण रहे, यानी कि फेल हो गए। यदि दोनों विषयों में यदि 25 प्रतिशत जो है कि लड़के यदि फेल होते हैं तो दोनों विषयों में उत्तीर्ण होने वाले विद्यार्थियों का PERCENTAGE क्या होगा। तो आपको निकालना है क्या कि दोनों विषयों में उत्तीर्ण होने के लिए जो है कि विद्यार्थियों का PERCENTAGE कितना है, आपको फाइंड करना है। तो इस टाइप का यदि क्वेश्चन होता है, यानी कि x PERCENTAGE मान लीजिए अंग्रेजी में, y PERCENTAGE यदि मान लीजिए गणित में यदि फेल होते हैं और कुल मिलाकर z PERCENTAGE यदि दोनों में फेल होते हैं तो उसके लिए पासिंग के लिए यानी कि दोनों में पासिंग होने वाले परसेंटेजों की यदि संख्या निकालनी हो तो आपका सिर्फ फार्मूला आप लगाएंगे 100 माइनस कोष्टक में x plus y minus z और पूरे का क्या PERCENTAGE। क्लियर हुआ? ये आपका जो है फार्मूला है। तो चलिए हम लोग इस फार्मूले पर बस आपको रखना है, आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है। तो चलिए पैंतालीस पैंतालीस PERCENTAGE, तो देखिए x बराबर कितना PERCENTAGE, पैंतालीस PERCENTAGE, ठीक है। अभी हम लिख रहे नहीं रहे, वहां से आप लोग जो है कि लिख लीजिएगा क्या क्या है। ये x का मान किसका है, अंग्रेजी वाले का है, ठीक है, हिंदी वाले का है, और जो y PERCENTAGE जो है पैंतीस प्रतिशत जो है यह अंग्रेजी वाले का है, ठीक है। और दोनों विषयों का यानी कि z जो है, z बराबर आपका परसेंट, दोनों विषयों में कितना PERCENTAGE, पच्चीस PERCENTAGE। क्लियर है। तो अब कह रहा है कि दोनों विषय में पासिंग कितने लड़के हैं उनका PERCENTAGE फाइंड करना है। तो चलिए आपका सिर्फ उसमें जो फार्मूला आपका क्या है, फार्मूला हम लोगों का मिला है सौ माइनस कोष्टक में x plus Y, देखिए x का मान क्या है? पैंतालीस, ये नहीं कि PERCENTAGE, देखिए बाहर PERCENTAGE लगा हुआ है तो यहाँ से आपका हो जाए पैंतालीस प्लस क्या? पैंतीस माइनस क्या? पच्चीस, ठीक है। और यहाँ से हम लोग कोष्टक बंद कर देंगे, इसके बाद ही बढ़ा, ठीक है, PERCENTAGE लगा सकते हैं यहाँ से, ठीक है। तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा? सौ माइनस पैंतालीस, जोड़ दीजिए पैंतीस, और ये देखिए पैंतीस, सॉरी पाँच पाँच दस को शून्य हासिल एक, चार तीन सात और एक क्या? आठ, ठीक है, और माइनस क्या? पच्चीस। यहाँ से हो जाएगा आपका PERCENTAGE लगा लेंगे आप लोग, तो यहाँ पर हो जाएगा सौ माइनस घटा दीजिए तो यह हो जाएगा दस में से पाँच हुआ, सात हुआ, सात में से दो घटेगा कितना? पाँच, ठीक है, पचपन हुआ। अब देखिए अब यहाँ से हम लोग घटाएँगे तो कितना होगा, दस में से पाँच घटेगा पाँच हुआ, नौ में से पाँच घटेगा तो क्या? पैंतालीस, यानी कि पैंतालीस PERCENTAGE, कितना PERCENTAGE? पैंतालीस PERCENTAGE, इतने पैंतालीस PERCENTAGE जो है कि ऐसे विद्यार्थी हैं जो दोनों विषय में क्या है? पास हैं, ठीक है, दोनों विषय में टोटल जो है कि पैंतालीस PERCENTAGE विद्यार्थी जो है पास हैं। आपका आंसर कितना हुआ? आंसर आपका ए, पैंतालीस PERCENTAGE, ऑप्शन नंबर क्या है? ए आपका करेक्ट है। क्लियर हुआ? इस टाइप के यदि कोई भी क्वेश्चन हो तो आप लोग इस तरह से सॉल्व करेंगे, अदरवाइज दूसरा फार्मूला नहीं लागू कीजिएगा, यानी कि इस टाइप का कोई भी क्वेश्चन हो तो आप इसी तरह से सोल्यूशन करेंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर अठारह। प्रश्न नंबर अठारह क्या कह रहा है वो देखिए। तो प्रश्न नंबर अठारह है क्या कह रहा है कि किसी कारणवश दार्जिलिंग में नारियलों नारंगियों के मूल्य में बीस प्रतिशत की कमी हो जाती है। देखिए बीस प्रतिशत की जो कमी हो रही है, इसके बाद कह रहा है कि जाने से कोई व्यक्ति दस में अड़तालीस नारंग नारंगियां खरीद नारंगियां अधिक खरीद सकता है, नारंगियों का नया तथा पुराना मूल्य बताइए। आपको बताना है कि नया तथा पुराना मूल्य कितना होगा, ठीक है। तो देखिए इसमें आपका मूल्य नहीं दिया है तो मान लेंगे कि मानेंगे पहले सौ रुपये पे, किस पे? सौ रुपये पहला देखिए अब कहा क्या रहा है, किसी कारणवश दार्जिलिंग में नारियलों के मूल्य में बीस प्रतिशत की कमी होती है। कितने PERCENTAGE की? बीस। तो मान लेते हैं चूंकि यदि सौ रुपये पर, ठीक है, कौ रुपया? बीस रुपया, सौ रुपये पे कौ रुपया बचाता है, सौ रुपये पर यदि बीस रुपया बचते हैं, कौ रुपये सौ रुपये पे कितना? बीस रुपया बचते हैं। कैसे? देखिए कह रहा है कि सौ रुपये का मूल्य था, मान लेते हैं सौ रुपये का था, बीस PERCENTAGE की कमी हो रही है, तो बीस PERCENTAGE यानी कि सौ में यदि हम लोग बीस PERCENTAGE की कमी कर दें, अरे भाई मूल्य नहीं दिया था तो मान लेते हैं कि सौ रुपये का था, ठीक है, सौ रुपये प्रति दर से था ये। इसके बाद कह रहा है कि जो मूल्य आपका सौ रुपया है उस पर बीस PERCENTAGE की कमी हो रही है, तो सौ का यदि बीस प्रतिशत निकालेंगे तो दस हजार देखिएगा कितना हो रहा है, आपका कितना रुपया को बचता है? बीस रुपये बचता है, ठीक है। जैसे मान लीजिए हम सौ रुपये का साबुन लिए, ठीक है, और सौ रुपये पर बीस PERCENTAGE कम हो रहा है, तो बीस PERCENTAGE कम का मतलब यह हुआ कि यदि हम लोग का सौ रुपये का साबुन था, बीस PERCENTAGE यदि कम कर देंगे तो हम लोग कितने रुपया, बीस रुपया कम होगा। सौ रुपये पर कौ रुपये कम होगा? बीस रुपया। तब तो जहाँ सौ रुपये का था अब कितना लगेगा आपका, कौ रुपया लगेगा आपका? अस्सी रुपया। कितना? अस्सी रुपया। लेकिन पहले कह क्या रहा है, कितना बच रहा है पहले वो देखिए। पहले हम लोग बचत लेकर चलेंगे। तो मान लेते हैं कि सौ रुपये का था तो सौ रुपये पर यदि बीस PERCENTAGE यदि कमी हो रही है तो आपका बचत कितने का हुआ, बीस रुपये का हुआ कि नहीं हुआ? तो सौ रुपये पर कौ रुपये बचता है, बीस रुपया बचता है। तो हम लोग जरा समझते हैं कि एक पर कितने बचता है दोस्तों। सौ रुपया पर बीस रुपया बचता है तो एक रुपया पर हम लोग की बचत कितने हो जाएगी, बीस बटा में सौ होगा कि नहीं होगा? होगा ना। डिवाइड कर सकते हैं या छोड़ भी सकते हैं, ठीक है, डिवाइड कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग डिवाइड कर देते हैं यहीं से। दो एकम दो, दो पाँचे कितना, दस, यानी कि एक बटा में कितना रुपया बचा, पाँच रुपया ना, एक बटा पाँच रुपया नहीं, एक बटा में पाँच, ठीक है। हाँ, तो अब इसके बाद हम लेते हैं, यदि मान लेते हैं दस रुपये पर, सुनिएगा सुनिएगा, कितने रुपए पर, दस रुपये पर। नहीं समझ में आया, फिर से रिपीट कर रहा हूं, देखिए। कहता है क्या कि कोई जो व्यापारी है वह प्रति यानी कि आ, कोई मान लेते हैं कि वस्तु जो है सौ रुपये की थी तो सौ रुपये पर बीस PERCENTAGE की कमी हो रहा है, तो मान लेते हैं कि सौ रुपये का था तो सौ रुपये पर यदि बीस PERCENTAGE कमी करें तो बीस रुपया हम लोग की बचत हो जाएगी। कितना रुपया, बीस रुपया बचत हो रही है। तो यहाँ पर लिखे हैं कि मान लेते हैं कि सौ रुपये की वस्तु थी तो बीस रुपये की बचत हो रही है। सौ रुपये पे कितने रुपए की, बीस रुपये की बचत हो रही है। तो एक रुपये पर निकालेंगे तो बीस बटा में कितना, सौ। बीस से बीस में जो है कि सौ से भाग दे देंगे एक रुपये के निकालने के लिए। आप लोग पहले भी पढ़ चुके हैं, इसके पिछले जो एक प्रश्न थे उसमें भी आया था कुछ। चलिए, तो यहाँ पर दस पर यदि निकालना है कि दस रुपये पर कितना बचता है भाई, तो एक रुपये पर इतना हो गया तो दस रुपये पर हो गया एक बटा में पाँच गुणे कितना, दस, तो यह हो जाएगा पाँच दूनी के दस, तो दो एकम कितना, दो रुपया। तो सौ रुपये पर कितना बचा, दो, सॉरी दस रुपये पर कितना बचा, दो रुपया बचा ना। आया समझ में? अब देखिए, तो यहां से देखिएगा, जब दो रुपये बचाता है तो दो रुपये में अड़तालीस नारंगी अब अधिक खरीदेगा। कितना, अड़तालीस नारंगी, ठीक है। तो प्रश्न जरा देखते रहिएगा आप लोग। तो यहां पर दो रुपए की तो बचत हो गई। अब ये कह रहा है कि दस में अड़तालीस नारियल खरीद सकता है, दस रुपए में कितना, अड़तालीस नारियल खरीद सकता है। तो कह रहा है कि नारियल का नया तथा पुराना मूल्य बताइए। तो अब देखिएगा, अड़तालीस रुपये पर, यहाँ पर मैं लिख ले रहा हूँ, ठीक है, तो यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ अड़तालीस नारंगी, नारंगी है ना, अड़तालीस नारंगियों यानी कि नारंगी है, अड़तालीस नारंगी का घटित मूल्य दो रुपया है, ठीक है, यानी कि जो दो रुपया आपका घट रहा है यानी कि बचा रहा है, तो मान लेते हैं अड़तालीस नारंगी का घटित मूल्य कितना हुआ, दो रुपया, ठीक है, घट रहा है, ठीक है। तो इसके बाद यदि एक पर निकालते हैं तो एक पर हो जाएगा दो बटा में कितना हो जाएगा, अड़तालीस, ठीक है, एक पर दो बटा में कितना हुआ, अड़तालीस। देखिए बारह अड़तालीस नारंगियों का घटित घटत घटित मूल्य जो है कि दो रुपया था, तो एक पर निकालेंगे तो दो बटा में अड़तालीस हुआ, यानी कि आपका हो जाएगा दो एकम दो, दो दूनी के चार, दो चौके आठ, यानी कि एक बटा में कितना हुआ, चौबीस ना, एक नारंगी पर। तो यदि हम लोग निकालते हैं बारह पर, कितने पर, बारह पर, यानी कि एक दर्जन पर निकालते हैं तो बारह पर हो जाएगा एक बटा में चौबीस और गुणे कितना, बारह, बारह कम बारह, बारह दूनी के चौबीस, यानी कि एक बटा में कितना, दो। दर्जन के हिसाब से देखा जाए यदि इसको कटा भी सकते हैं तो हो जाएगा अब कितना, पचास पैसा प्रति दर्जन, ठीक है ना। अब इसके बाद कह क्या रहा है वो देखिए, अब हम लोग इतना हुआ बारह बारह नारंगियों का ना, यानी कि एक बटा में कितना, दो, यानी कि आपका कितना, पचास पैसा प्रति दर्जन हुआ ना। अब देखिए ये तो आपका नया नया रहा। अब देखिएगा, अब हम लोग जरा आगे बढ़ते हैं। यदि देखिएगा जो पुराना वाला था, जो पुराना वाला भाव था, तो पुराना वाला भाव अब हम लोग लेंगे कि नया भाव, नया भाव कैसे निकालेंगे देखिएगा, पहले तो सौ रुपये का था, सौ रुपये का था, और कितने रुपए की कमी हो रही थी, बीस रुपए की, तो आपकी वस्तु कितने की पड़ी, अस्सी का ना, ठीक है। आ हम लोग का पुराना भाव क्या था, जब हम लोग हम लोग का जब PERCENTAGE कमी नहीं हुआ था तो पुराना भाव उस उस समय कै रुपया था, सौ रुपया था, ठीक है। जब आपका नया भाव अस्सी रुपया हुआ तो पुराना भाव आपका सौ रुपया था ना। जब आपका नया भाव अस्सी रुपये का था तो नया भाव अस्सी रुपया बना, तो पुराना भाव कितना था, सौ रुपये का था, तभी तो बीस PERCENTAGE कमी हुआ है तो आपका अस्सी रुपया हुआ है, यानी कि नया भाव बन, नया भाव बन गया। लेकिन पहले पुराने में भाव आपका सौ रुपया था, उसके बाद जब कमी हुई थी बीस PERCENTAGE हम लोग यहाँ पर कमी निकाले थे, तो आपका टोटल कितने का पड़ रही थी वस्तु, अस्सी रुपये की पड़ रही थी ना। तो नया भाव इतना था, लेकिन वह पुराना भाव खरीद कर लाया था सौ रुपया में। अब यदि कहता है कि यदि हम लोग का नया भाव, यदि नया भाव हम लोग का अब मिलता है क्या, नया भाव यदि एक बटा में दो मिलता है तो उस समय पुराना भाव फाइंड कीजिए। तो आपको कुछ नहीं करना है, बस यहाँ से हम लोगों को यहाँ पर दिखाई हो सकता है नहीं, नहीं दे, दे रहा होगा, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा। यदि नया भाव हम लोग लेते हैं कितना, एक बटा में दो। सुनिएगा, नया भाव जब आपका अस्सी था तो उस समय पुराना भाव सौ था, तो यदि हम लोग का नया भाव एक बटा में दो हो जाता है तो पुराना भाव क्या होगा दोस्तों, तो यह हो जाएगा सौ, अब बाटा में आपका अस्सी होगा, यानी कि नए जो पुराना आपका भाव था उसमें जो है कि नए भाव से पहले डिवाइड कर देंगे, अब मल्टीप्लाई करेंगे। अब जो आपका नया भाव बना है एक बटा में दो, इससे यदि मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना मिलता है देखिएगा, जीरो से जीरो कट गया, दो पाँचे आपका कितना हुआ दस हुआ ना, यानी कि पाँच बटा में कितना आठ हुआ। अब देखिएगा तो पाँच बटा में आठ को यदि डिवाइड करते हैं तो कितना मिलता है आपका, डिवाइड करके यहाँ पर देख सकते हैं तो जीरो पॉइंट बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा, जीरो बढ़ेगा, तो आठ सात छप्पन हो जाएगा, तो आठ छः का अड़तालीस होगा कि नहीं होगा। अब यहाँ पर दो हो गया ना, अब आठ दूनी के सोलह हुआ, अब चार हुआ ना, आठ पच्चे आठ पच्चे कितना हुआ चालीस, आठ पाँच चालीस हुआ, तो यानी कि आपका हो गया जीरो दस हुआ ना। इसके बाद देखिए इतना रुपया हम लोगों का हुआ, इतना रुपया हुआ ना, और यदि हम लोग इसको पैसे में बदलते हैं तो सौ से क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई जब करेंगे तो दो अंक इधर भगेगा ना, यानी कि आपका हो जाएगा कितना बासठ दशमलव पाँच पैसा, यानी कि जो है कि पैसे में यदि बदलते हैं, वो तो रुपये में था, यदि पैसे में बदलते हैं तो आपका हो जाएगा बासठ दशमलव पाँच पैसा प्रति दर्जन, ठीक है, प्रति क्या दर्जन। ये रहा आपका प्रोसेस। तो उम्मीद होगी कि आपको ये समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक जरूर कीजिएगा। तो चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर 19 में आपको करना क्या है वो समझिए। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, प्रश्न नंबर 19 कह रहे किसी त्रिभुज के आधार में 10% की वृद्धि की जाए तथा क्षेत्रफल में कोई परिवर्तन न हो। देखिए क्षेत्रफल की बात हो रही है तो क्षेत्रफल में कोई परिवर्तन नहीं होना चाहिए, लेकिन ये भी कह रहा है प्रश्न कि आधार में 10 परसेंटेज की वृद्धि कर, वृद्धि करनी है तो उसकी ऊंचाई में कितने प्रतिशत की कमी करनी पड़ेगी कि जो है कि क्षेत्रफल में कोई भी परिवर्तन नहीं होगा। तो यहाँ पर 19 नंबर है, तो मान लेते हैं कि माना त्रिभुज का क्षेत्रफल, ऐसे आप लोग लिख लेंगे त्रिभुज का क्या क्षेत्रफल, ठीक है, 100 वर्ग सेमी, ये सेमी में है मीटर में है, 100 त्रिभुज के क्षेत्रफल 10 परसेंटेज की वृद्धि, यानी कि मीटर में लेंगे हम लोग, किसमें, मीटर में, यानी कि 100 वर्ग मीटर है। मान लेते हैं त्रिभुज का क्या क्षेत्रफल, त्रिभुज नहीं है, हाँ, त्रिभुज के क्षेत्रफल में 10 परसेंट वृद्धि की जाए तो तथा क्षेत्रफल में कोर की क्षेत्रफल में कोई परिवर्तन न हो, 10 परसेंटेज की वृद्धि भी करना है और कोई परिवर्तन नहीं भी होना चाहिए। तो कह रहा है कि आधार में आखिर में जो है कि आधार में आखिर में ऊंचाई में कितने परसेंटेज की कमी करें कि क्षेत्रफल में कोई परिवर्तन आपका नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा, अब यहाँ से करें आधार में 10 परसेंटेज की कमी, आधार में दस प्रतिशत की वृद्धि, आधार में दस प्रतिशत की वृद्धि, तब तो क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, सौ प्लस इस क्षेत्रफल में, क्षेत्रफल के आधार में दस परसेंटेज की वृद्धि, तो दस बटा में कितना होगा, सौ, तो यानी कि कट करके कितना हो जाएगा, यानी कि दस, सौ तो पहले से है और दस की अब वृद्धि हो रही है, सौ माना गया तो सौ पर कितने की, दस की वृद्धि हो रही है, तो सौ में दस जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा आपका एक सौ दस। ठीक है, तो क्षेत्रफल में याद रखेंगे आप लोग कि दस परसेंटेज की वृद्धि हो रही है जब आपका त्रिभुज का क्षेत्रफल यदि सौ वर्ग सेंटीमीटर, सौ वर्ग मीटर आपका लिया गया है, त्रिभुज का जो है कि क्षेत्रफल सौ वर्ग मीटर लिया गया है, तो उस समय यदि दस परसेंटेज की वृद्धि कर रहे हैं सौ में तो कितने का बढ़ रहा है, दस का बढ़ रहा है। ध्यान दीजिएगा, सौ में कितने का बढ़ रहा है, दस जो है कि मीटर का जो है कि बढ़ रहा है, वर्ग मीटर इतना वृद्धि हो रही है, तो आपका इतना हो गया क्या, वर्ग मीटर। ठीक है, तो इसके बाद कह रहा है कि ऊंचाई में कितने की कमी कर दें कि उसमें कोई भी परिवर्तन नहीं, उसके क्षेत्रफल में कोई परिवर्तन ना हो, तो ऊंचाई में कमी, किसमें कमी, ऊंचाई का आपका PERCENTAGE निकालना है, कितना प्रतिशत कमी की जाए ऊंचाई में, तो आपका ऊंचाई में प्रतिशत कमी, ठीक है, प्रतिशत कमी, तो ऊंचाई में प्रतिशत कमी निकालेंगे तो आपका कितना होगा, देखिए पहले देखिएगा, जब क्षेत्रफल जितना है तो क्षेत्रफल में यदि 10 PERCENTAGE की वृद्धि हो रही है तो क्षेत्रफल में कितने की वृद्धि हो रही है, 10 का, 10 PERCENTAGE वृद्धि कर रहे हैं 100 में, तो 100 में यदि 10 PERCENTAGE वृद्धि करेंगे तो 10 बढ़ेगा, कितना बढ़ रहा है, तो 10, तो बढ़ोतरी 10 की हो रही है। अब बटा में टोटल बढ़कर अब क्षेत्रफल कितना हुआ, 110 आ गुणे, ठीक है, PERCENTAGE पूछ रहा है ना, तो इसका PERCENTAGE यदि निकालेंगे तो आपका हो जाएगा, कट गया, तो ये आपका हो जाएगा कितना, 100 बटा में कितना, ग्यारह हुआ। इसके बाद ग्यारह नवा निन्यानवे हो जाएगा, बटा में एक बटा में कितना, ग्यारह, ठीक है, यानी कि नौ सही एक बटा में कितना, ग्यारह यदि PERCENTAGE की यदि वृद्धि करें तो कमी करें उसके जो है कि ऊंचाई में, यानी कि इतने प्रतिशत की यदि कमी कर दे तो आसानी से जो है कि उसके क्षेत्रफल में कोई परिवर्तन नहीं होगा। तो आपका ऑप्शन कौन सा करेक्ट है फ्रेंड्स, तो ऑप्शन नंबर आपका बी करेक्ट है, न सही एक बटा में कितना, ग्यारह। तो उम्मीद होगी कि आपको ये समझ में बिल्कुल आ गया है। चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर बीस। तो प्रश्न नंबर बीस आपको करना क्या है, देखिए कह रहा है कि यदि किसी वर्ग की भुजा को बीस प्रतिशत घटा दिया जाए तो उसके क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की कमी होगी। तो फ्रेंड्स आप लोग याद रखेंगे, आते हैं इस सौंपट पे, यहाँ पर आपको कह रहा है कि यदि वर्ग की भुजा में x प्रतिशत घटा दिया जाए तो, तो उस समय क्षेत्रफल में अभीष्ट कमी आपकी होती है। फार्मूला होता है अभीष्ट कमी का two x minus x square बटा में सौ आई इंटू क्या PERCENTAGE. ठीक है, यदि प्रतिशत कमी निकालते हैं, यदि इसके जो है कि भुजा में एक्स PERCENTAGE यदि कमी की जाए तो अब यदि घटा दिया जाए तो ऐड कर देंगे। ठीक है, बस वही आपको करना है। यदि वृद्धि की जाती है तो ऐड हो जाएगा और जो है घटा दिया जाता है तो आपको क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। क्लियर हुआ? तो कुछ नहीं करना है। देखिए कितने प्रतिशत की x बराबर दिया है कितना PERCENTAGE, बीस प्रतिशत की कमी हो रही है ना, तो फार्मूला आपका क्या है, टू गुणे x का वैल्यू कितना है बीस, ठीक है, और माइनस बीस का क्या स्क्वायर डिवाइड बाई क्या सौ, और इसका क्या प्रतिशत। ठीक है, आ, आप लोग कहेंगे कि सौ PERCENTAGE हो रहा है तो कैसे आप बीस रख दिए हैं, सॉरी बीस प्रतिशत कमी हो रही है तो कैसे बीस ही हो गया है। देखिए यदि मान लेते हैं सौ PERCENTAGE की है, ठीक है, भुजा कितने की, सौ की, और इस भुजा में बीस प्रतिशत कमी हो रही है तो आपका हो जाएगा क्या बीस बटा में कितना सौ, तब तो ये कट गया ना, तो आपका कितना हो जाएगा बीस की कमी हो रही है तो अब सौ का था और बीस कम हो गया तो कितने का हो जाएगा अस्सी का। क्लियर है, तो इसलिए हम यहाँ पर क्या रखे हैं सिर्फ बीस, तो यानी कि सौ पर यदि बीस PERCENTAGE कम हो जाए तो आपका सिर्फ कितने का कमी हो रहे हैं बीस की। क्लियर है, चलिए अब यह हो जाएगा कितना चालीस माइनस ये आपका कितना हो जाएगा चार सौ बटा में क्या सौ, इसके बाद क्या PERCENTAGE। ठीक है, समझ में आ रहा है, उम्मीद होगी कि आपको बिल्कुल समझ में आ रहा होगा। यहाँ से हो जाएगा चालीस माइनस क्या चार is equal to sorry यहाँ पर क्या हो जाएगा PERCENTAGE। ठीक है, यहाँ पर आपका हो जाएगा कितना, तो ये घटेगा तो आपको कितना हो जाएगा छः हो जाएगा, यानी कि छत्तीस PERCENTAGE। कितने की कमी हो रही है छत्तीस PERCENTAGE की कमी होगी, जो कि आपका ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है, ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट है, छत्तीस PERCENTAGE की कमी हो रही है, ऑप्शन नंबर क्या ए, छत्तीस PERCENTAGE की कमी होगी, ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है ए छत्तीस। ठीक है, चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर इक्कीस। तो प्रश्न नंबर इक्कीस क्या कह रहा है, स्क्रीन पे दिख रहा है, इसका भी हम लोग कुछ जो है कि शॉर्ट ट्रिक लेंगे, शॉर्ट ट्रिक के माध्यम से ही करेंगे, जिस इस टाइप का यदि क्वेश्चन हो तो ठीक है, इस टाइप का यदि कोई भी क्वेश्चन हो तो आप लोग शॉर्ट ट्रिक से करेंगे। जो स्क्रीन पे आपको दिख रहा है वो इस टाइप का यदि क्वेश्चन हो तो हम लोग शॉर्ट ट्रिक से करेंगे। चलिए इक्कीस नंबर देखते हैं। एक आयत की लंबाई में दस प्रतिशत वृद्धि तथा चौड़ाई में बीस प्रतिशत कमी, वृद्धि और कमी कह रहा है, तो वृद्धि और कमी करने के लिए देखिए ये तो वृद्धि हो रही है और इसमें y PERCENTAGE दूसरी बार कमी हो रही है, क्या हो रही है कमी। ठीक है, तो इसके लिए प्रतिशत कमी ये होता है, यानी प्रतिशत यदि कमी निकालते हैं, पूछता है आगे कि कह रहे हैं कि कितने प्रतिशत की कमी वृद्धि अथवा कमी होगी। ठीक है, तो हम लोग निकालेंगे क्या, प्रतिशत कमी यदि निकालना हो तो आपका ये फार्मूला लगेगा। ठीक है, तो चलिए हम लोग देखते हैं सॉल्यूशन कैसे करेंगे। पहला दिया है कि x, देखिए x और y की वृद्धि हो रही है तो x बराबर मान लेते हैं कि x का मान पहला दिया है दस PERCENTAGE की वृद्धि हो रही है और y बराबर दूसरा दिया है क्या बीस PERCENTAGE की क्या कमी, ये आपकी वृद्धि हो रही है। इसके बाद अगला में कह रहा है कि इसमें आपकी कमी हो रही है। क्लियर है, ये कह रहा है कि इसमें जो है x प्रतिशत की वृद्धि हो रही है पहली बार, इसके बाद y प्रतिशत की क्या कमी, लेकिन इसमें आपको कहा क्या रहा है लंबाई है ना, तो यह L lump, यह जो है कि लंबाई हो गई और ये क्या हो गया दूसरा क्या दिया है भाई चौड़ाई। ठीक है, तो लंबाई में जो है कि दस PERCENTAGE की वृद्धि हो रही है और चौड़ाई में जो है कितने PERCENTAGE की बीस प्रतिशत की यदि कमी हो रही है, तो आपसे पूछा है क्या, पूछ रहा है कि आपको बताइए कि वृद्धि प्रतिशत में कितने सॉरी क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि या कमी होगी। तो आपको इसके लिए फार्मूला आपका ये लगाएंगे हम लोग, फार्मूला प्रतिशत कमी, यानी कि लिखेंगे कि क्षेत्रफल में, क्षेत्रफल में प्रतिशत कमी, प्रतिशत सत कमी, ठीक है। तो कैसे आप लोग समझेंगे प्रतिशत कमी और प्रतिशत वृद्धि? यदि माइनस में आता है तब तो कमी होगी और प्लस में आएगा तो क्या वृद्धि, सिंपल सी बात। चलिए तो आगे बढ़ते हैं, इसका हम लोग सोल्यूशन करेंगे। देखिए फार्मूले पर मान रखते हैं हम लोग क्या, देखिए x प्रतिशत कमी या वृद्धि कर लीजिए, नहीं तो आप लोग कहेंगे कि कैसे हम जो है कि एक ही बार जो है कि सिर्फ आ, जो है कि कमी ही रख दिए, ठीक ना। इसके बाद प्रतिशत कमी या वृद्धि हम लोग निकालेंगे, आंसर जो फाइंड होगा उसके अनुसार हम लोग चलेंगे, कोई बात नहीं है, समझ में आ जाएगा बिल्कुल। तो x, तो x का वैल्यू कितना है 10, माइनस y का मान कितना है 20 और माइनस x का मान कितना है 10 गुणे y का मान 20 है, बटा में कितना है 100 है। इसके बाद क्या लगाएंगे, PERCENTAGE है, जीरो से जीरो कट गया, आपका हो गया क्या 10 में से इसको घटा देंगे माइनस दस होगा, नहीं होगा, 20 में से 10 घटा दीजिए माइनस दस होगा, और माइनस क्या हुआ दो एकम दो, तो ये आपका कितना होगा माइनस बारह हुआ कि नहीं हुआ? अरे भाई दो एकम दो होगा ना, तो माइनस दो हुआ, यानी कि माइनस बारह PERCENTAGE। तो देखिए ये माइनस में आया है तब तो ये क्या होगी, कमी हो गई, क्या हो रही है, कमी हो रही है। तो सिर्फ हम लोग रखेंगे क्या माइनस इतना PERCENTAGE क्या कमी, क्या हो रहा है बारह PERCENTAGE की क्या हो रही है, कमी हो रही है। बिल्कुल समझ में आ गया है। चलिए समझ में आ गया तो आपका ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है, कितना बारह, ठीक है। कमी हो रही है वृद्धि हो रही है, आपको कुछ समझ में आ गया है क्या हो रही है, कमी हो रही है। यदि प्लस में आता तो क्या होता, वृद्धि होती, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, तो देखते हैं प्रश्न नंबर बाईस क्या कर रहा है। कह रहा है कि एक सिनेमा घर की सीटों में बीस प्रतिशत की वृद्धि की गई है, एक टिकट के मूल्य में भी दस प्रतिशत की वृद्धि की गई, सॉरी पच्चीस PERCENTAGE है, सीटों में पच्चीस PERCENTAGE की वृद्धि हो रही है और एक टिकट के मूल्य में भी दस प्रतिशत की वृद्धि की गई है, तब कुल आय में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी। तो कुल आय में आपकी PERCENTAGE वृद्धि निकालना है तो कुछ नहीं करना है आपको, सिंपल सा तरीका है। पहले देखिए मान लेते हैं कि सिनेमा में आपकी सौ सीटें थी, तो एक सीट पे आपके यदि सौ रुपया रखा जाता है, ठीक है, सिंपल से आप लोग सौ पे लेंगे तो आसानी से हो जाएगा, ठीक है। माना सीटों की संख्या, ठीक है, बराबर कितना है सौ। देखिए सीटों की संख्या कितनी हुई, सौ हुई ना, तो प्रत्येक सीट पर मूल्य, प्रत्येक सीट का क्या मूल्य, यानी कि एक व्यक्ति का मूल्य हम लोग ले लेंगे, ऐसे कर सकते हैं, ठीक है। तो हम तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं, क्योंकि लिखने में भी समय लगेगा। तो अब देखिएगा यहाँ से तो सब कुछ हम लिख लिए हैं, लेकिन मैं एक बार समझा देता हूँ, नहीं तो आप कहेंगे कि सर समझाए नहीं। देखिए कहता है क्या कि माना पूर्व में, पूर्व मैंने इस समय जो है, देखिए जब वृद्धि नहीं हुई है तब बिल्कुल आपको क्लियर हो जाएगा, घबराने की बात नहीं है, ठीक है। करेगी माना पूर्व में सीटों की संख्या, इस समय मान लेते हैं सौ सीट की संख्या। देखिए समझाएँगे, कोई भी क्वेश्चन हम समझाते हैं तो समय लगता है, ठीक है, यदि समझ जाते हैं तो आप जो है कुछ ही समय में आप हल कर सकते हैं। तो माना पूर्व यानी कि इस समय सीटों की संख्या सौ है, तो एक टिकट का यानी कि एक सौ सीट है ना, सुनिएगा, सौ सीट है तो सौ सीटों पर एक एक व्यक्ति यदि बैठता है तो सौ व्यक्ति बैठेंगे कि नहीं बैठेंगे? तो प्रत्येक का यदि एक व्यक्ति का टिकट यदि सौ रुपया रखते हैं तो सौ व्यक्ति का कितना हो जाएगा? यदि एक व्यक्ति का टिकट यदि सौ रुपया रखता है, टोटल सौ सीट है ना, एक व्यक्ति का तो एक व्यक्ति का टिकट सौ रुपया है तो सौ व्यक्ति का निकालने के लिए सौ से मल्टीप्लाई करने के तो कितना है? दस हजार रुपया। कितना? यानी कि पूर्व में इस समय जो है उसकी आय जो है कितना है? दस हजार है, उसकी इनकम जो है इस समय दस हजार है। कब? जब सौ सीट लगाता है और एक सीट पर यदि वह जो है कि दस सौ रुपया लगाता है, यानी कि एक व्यक्ति पर जो है कि टिकट का मूल्य यदि सौ रुपया लगाता है तो उसकी आय यानी कि इनकम उसकी कितनी है? दस हजार। क्लियर है? चलिए जरा वृद्धि पर देखते हैं ना। अब कहता है क्या, देखिएगा, कहता है कि सिनेमा घर की सीटों में बीस पच्चीस प्रतिशत वृद्धि की गई। अब जब सौ रुपया का था तो सौ रुपया पर पच्चीस प्रतिशत वृद्धि वृद्धि सीटों में सीटों में पच्चीस प्रतिशत की वृद्धि, ठीक है। तो 25 प्रतिशत की जब वृद्धि कर देगा तो 100 का 25 परसेंट निकालेंगे तो 25 रुपया होगा कि नहीं होगा? सॉरी 25 सीट सीट है ना, रुपया सीट जो है कि रुपये में नहीं जाती है, ठीक है, सीट संख्या में रहती है। तो पहले आपका 100 था ना, आप 25 प्रतिशत का मतलब कितना हुआ? 25, क्योंकि 100 का यदि 25 परसेंट निकालते हैं तो 25 से रह जाएगा, यानी कि अब कितना हो गया, 100 कितना हो गया, 25। अब सुनिएगा, जहां 100 सीट लगाई गई थी वहां पर यदि 25 परसेंटेज की वृद्धि कर दिया तो वह टोटल सीट कितनी लग गई, 125, तब तो अधिक इनकम, इनकम होगी ना। अब ये भी कहता है कि यदि प्रत्येक टिकट पर 10 परसेंटेज की वृद्धि, पहले टिकट 100 रुपया का था और 100 पर 10 परसेंटेज की वृद्धि कर देंगे तो 110 होगा कि नहीं होगा, होगा ना। तो अब यहाँ पर हम लोग लिखेंगे टिकट के मूल्य में, ऐसे लिख सकते हैं, टिकट के मूल्य में 10 प्रतिशत की वृद्धि करने पर, तो जब 10 प्रतिशत की वृद्धि हो जाएगा, पहले टिकट 100 रुपया का था और 100 पे 10 की वृद्धि होगी तो 10 ही रह जाएगा ना, आपका क्या हो जाएगा 10 बराबर कितना हो गया 110। अब सुनिएगा, सुनिएगा, देखिएगा क्या कर रहा है। अब तो वृद्धि जब की गई तो अब 100 के जगह पर 125 सीट लग गई, और लेकिन 100 रुपए के जगह पर अब वही 110 रुपया लेगा। एक व्यक्ति का 110 रुपया लेता है तो टोटल 125 सीटें हैं तो 125 व्यक्ति बैठेंगे कि नहीं। तो इस समय नई इनकम कितनी हो जाएगी, तब आय कितनी हो जाएगी दोस्तों? आय आपकी हो जाएगी कितना? 125, आप मल्टीप्लाई करें कितना? 110 से ना। सुनिएगा, गुणा कीजिएगा, ग्यारह पच्चे पचपन को पाँच हासिल पाँच हुआ कि नहीं हुआ? आ ग्यारह दूनी के बाईस, आ बाईस पाँच कितना हुआ? सत्ताईस को सात हुआ कि नहीं हुआ? हासिल दो हुआ ना। और ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह दो कितना होगा? तेरह। तो तेरह हजार सात सौ कितना हुआ आपका? कितना हुआ? पचास हुआ ना। तेरह हजार सात सौ कितना? पचास। तो अब जरा समझिएगा ध्यान से, पहले जब इनकम थी दस हजार, कब? जब सीटों की संख्या नहीं बढ़ाई गई थी और मूल्य में जो है कि वृद्धि नहीं की गई तब, तब जो है कि पहले जो है कि दस हजार रुपये की कमी जो है कि इनकम हो रही थी, लेकिन जब वही बढ़ा दिया तो अब दस हजार की जगह पर कितना हो गया? तेरह हजार सात सौ पचास। तेरह हजार कितना? सात सौ पचास। तो वृद्धि कितने की हुई? तो अब देखिए पहले दस हजार का था, अब तेरह हजार का हो गया है ना, तो वृद्धि कितने की हुई है? तीन हजार की वृद्धि हुई है ना। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे, तो मैंने यहाँ पर लिख दिया है कि बढ़ी आय यानी कि कितनी आय में वृद्धि हो रही है, तो तेरह हजार में से यदि दस हजार घटा देते हैं तो तीन हजार सात सौ कितना? पचास। आपको घटा कर नहीं ला सकते हैं। तो इस तरह से भी आपको पता हो गया है कि आपका जो है इनकम हो रहा है, पहले दस हजार था और तेरह हजार सात सौ पचास बढ़ गया है, यानी कि दस हजार से तेरह हजार सात सौ पचास हुआ है, तो वृद्धि कितने की हुई? तीन हजार सात सौ पचास की वृद्धि हुई कि नहीं? क्लियर है ना। अब कहता है क्या, जरा समझिएगा, कहता है कि कुल आय में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है, तो आय में वृद्धि निकालेंगे तो इसकी प्रतिशत PERCENTAGE इसका निकालना है। तो पहले देखिएगा, तो कुल आय में प्रतिशत वृद्धि निकालना है तो प्रतिशत का मतलब सौ होता है ना। तो यहाँ पर देखिएगा तीन हजार सात सौ कितना है, पचास है ना। आप बाटा में कितना था पहले, दस हजार था ना इनकम, इसके बाद कितना सौ, इससे ये कट जाएगा, इससे क्या ये, आज जरा हम लोग डिवाइड कर देंगे तो कितना PERCENTAGE होगा देखिएगा, सौ से भाग देंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा तीन सौ पचहत्तर में यदि सौ से भाग देते हैं तो यहाँ पर हम लोग देकर देख लेते हैं, तीन सौ और तीन सौ पचहत्तर में जो है कितने से, सौ से, ठीक है। तो यह तीन हो जाएगा, तीन सौ हो गया, यह पाँच हो गया, सात हो गया, यहाँ पर अब हम लोगों का कितना हो जाएगा, पचहत्तर हुआ ना, ये सौ हुआ। इसके बाद यह अभी जीरो भी है ना, तो जीरो जरा बढ़ा लो भाई, यहाँ पर अब सात हो जाएगा, यह सात सौ हो गया, पचास हो गया, पॉइंट बढ़ा लीजिए, जीरो बढ़ेगा पाँच सौ, यानी कि सैंतीस दशमलव कितना पाँच, सैंतीस दशमलव पाँच PERCENTAGE की क्या हो रही है, वृद्धि हो रही है। टोटल कितना, सैंतीस दशमलव पाँच PERCENTAGE की आपकी वृद्धि हो रही है। तो ऑप्शन आपका कौन सा करेक्ट है?
ऑप्शन ए, बी, सी और डी। ऑप्शन नंबर सी है सैंतीस दशमलव पाँच Percentage, सैंतीस दशमलव क्या पाँच प्रतिशत, यानी कि ऑप्शन नंबर क्या सी। तो दोस्तों उम्मीद होगी कि आपको ये समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए देखते हैं हम लोग प्रश्न नंबर जो है कि तेईस देखते हैं। तेईस में क्या कह रहा है, तो प्रश्न नंबर तेईस से कहता है कि किसी विद्यालय में कुल 600 विद्यार्थी हैं, विद्यार्थियों की संख्या कितनी है? देखिएगा विद्यार्थियों की टोटल जो संख्या है, विद्यार्थियों की संख्या, तो विद्यार्थी की संख्या कितनी है आपका 600। 600 विद्यार्थी हैं, जिनमें से 75 Percentage हिंदू है, सात साठ Percentage मुसलमान और 30 Percentage जो है कि सिख, यानी कि सिख हैं, और जो है कि मुसलमान जो है 30 Percentage हैं, हिंदू बहत्तर Percentage हैं और शेष ईसाई हैं। तो ईसाइयों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो फ्रेंड्स आपको कुछ नहीं करना है, जो सिख है, हिंदू है और जो मुसलमान है, तीनों को जोड़ना है और मान लेते हैं कि टोटल आपके 100 हैं और 100 में से घटा देना है, पता चलेगा कितना Percentage आपके हैं। ठीक है, मान लेते हैं पूरा 100 Percentage. अब चलिएगा यहाँ पर लिख लेते हैं हम लोग कि ईसाइयों, ईसाइयों की, ईसाइयों का प्रतिशत कर लीजिए। तो देखिएगा ईसाई का यदि Percentage निकालते हैं तो आप कुछ नहीं करना, मान लेते हैं 100 Percentage टोटल हिंदू मुस्लिम मिला, मिला करके हैं। ठीक है, अब देखिए तो ये आपका 100 हुआ ना, मान लेते हैं टोटल 100 Percentage, इसके बाद माइनस पचहत्तर Percentage क्या है, 100 का पचहत्तर परसेंट निकालेंगे तो आपका पचहत्तर ही हो जाएगा, प्लस पचहत्तर Percentage हिंदू है, सोलह Percentage जो है कि मुसलमान है, और जो है कि तीन Percentage अब क्या है सिख। तो ये आपका कितना हो जाएगा 100 और माइनस जोड़ेंगे तो इक्यानवे होगा, यानी कितना हो जाएगा नौ Percentage आपके क्या हुए सिख। यानी कि अरे भाई तीनों को जोड़ेंगे और सौ Percentage में से घटाएंगे तो पता चले कितना Percentage है, यानी कि नौ Percentage आपके टोटल सिख हैं। और पूरे साठ विद्यार्थी सॉरी छह सौ विद्यार्थी हैं और 600 विद्यार्थियों का नौ Percentage यदि निकालते हैं तो वही आपका फाइंड होगा कि सिख यानी कि ईसाई के जो है कि विद्यार्थी कितने हैं, ईसाई विद्यार्थियों, ईसाई विद्यार्थियों की संख्या बराबर आपके टोटल कितने विद्यार्थी थे सौ, और सौ का नौ Percentage निकालेंगे तो नौ बटा में कितना सौ, सौ से सौ कट गया, सॉरी जीरो जीरो कट गया, नौ छः कितना चौवन, यानी कि टोटल जो है कि चौवन संख्या होगी। ये आपका क्या रहा आंसर, यानी कि ईसाइयों की जो संख्या है टोटल कितनी है चौवन। तो ये आपका आंसर रहा, फाइंड हुआ आंसर, जो कि ऑप्शन नंबर आपका कौन सा करेक्ट है, ए आपका ऑप्शन नंबर करेक्ट है। क्लियर है, चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन चौबीस है।
कहता है कि एक लड़के को किसी राशि का तीन सही एक बटा में दो PERCENTAGE ज्ञात करने के लिए कहा गया, लेकिन उसने गलत पढ़कर उसका जो है कि पाँच सही एक बटा में दो PERCENTAGE निकाल दिया। देखिएगा कितने का निकाला है, पाँच सही एक बटा में दो PERCENTAGE जब निकाला है तो उसका मान 220 मिला है। तो कहता है कि सही उत्तर क्या होगा, तो सही उत्तर फाइंड करना है तो आते हैं ब्लैक बोर्ड पे। कहता है कि किसी लड़के को किसी राशि का तीन सही एक बटा में दो ज्ञात करने के लिए कहा जाता है, लेकिन वह गलत से पाँच सही एक बटा में दो, ठीक है, पाँच सही एक बटा में दो निकालता है ना, तो मान लेते हैं कि माना वह राशि जो थी, राशि कितना है यक्स। अब इस राशि का जो है कि कहा गया है इसको निकालने के लिए तीन सही एक बटा में दो PERCENTAGE, लेकिन निकाला है इसका कितना, इस राशि का निकाल दिया है कितना, पाँच सही एक बटा में कितना, दो PERCENTAGE निकाला है, तो आपका फाइंड कितना हुआ है, 220 फाइंड कर दिया है, समझे हैं ना। अब यहाँ से हो जाएगा यक्स गुणे, अब यह PERCENTAGE का मतलब बटा में सौ अभी लगाएंगे हम, तो यह हो जाएगा कितना, दो पाँच दस से कितना, ग्यारह बटा में कितना हो जाएगा दो, आ गुणे कितना सौ है ना, PERCENTAGE में दिया है, तो यहाँ से हो जाएगा कितना 220, ठीक है। तो अब यह हो जाएगा यक्स यानी कि ग्यारह यक्स हो जाएगा, अब बराबर हो जाएगा यह 200 होगा। देखिएगा ध्यान से, 100 से दो में 200 हो जाएगा, 200 इसमें गुणा करेंगे तो 220 आ गुणे कितना 200, ठीक ना। यह यक्स बराबर हो जाएगा 220 गुणे 200 आ बाटा में कितना हुआ ग्यारह, ग्यारह दूनी के कितना हुआ बाईस, बीस हुआ ना। अब देखिएगा यहाँ से यक्स बराबर हो जाए, गुणा करेंगे दो दूनी के कितना हो जाएगा चार, तो चार हजार हुआ कि नहीं हुआ, यानी कि वह राशि कितना थी चार हजार रुपया था ना। अब चार हजार रुपया नहीं, यानी कि इसमें भी लिख सकते हैं, कोई बात नहीं, यानी कि चार हजार खाली कर दीजिए। अब ये देखिए इसके बाद कहता है कि राशि का कितना शुरू में निकालने के लिए कहा गया था, तीन बटा तीन सही एक बटा में कितना दो। तो अब यह जो राशि है चार हजार का हम लोग को निकालने के लिए पहले स्टार्टिंग में बोला था तीन सही एक बटा में कितना दो PERCENTAGE, तो इसका यदि हम लोग दो PERCENTAGE निकालते हैं तो मिलता है क्या, चार हजार गुणे तीन सही एक बटा में कितना दो और गुणे कितना होगा सौ, होगा कि नहीं होगा, सौ होगा ना। और इससे नहीं है तो बाटा में इसको कर दीजिए ना सौ, ऐसे कोई दिक्कत। तो यहाँ पर हो जाएगा दो तीन छः, छः एक कितना सात, यानी कि चार हजार आ गुणे तीन तीन छः, सॉरी दो तीन छः एक कितना सात, इधर लिख लीजिए चार हजार गुणे सात बटा में दो आ गुणे हो जाएगा है सौ उसी में चला जाएगा, हर में कितना हो जाएगा इतना हुआ ना, कटा दीजिए, जीरो से है दो गो जीरो कट गया और दो दूनी के कितना हुआ चार, बीस हुआ, और यह हो जाएगा सात दूनी के चौदह, यानी कि एक सौ कितना हुआ चालीस हुआ ना, यानी कि उसका जो है ये इस राशि का यानी कि चार हज़ार राशि का यदि हम लोग निकालते हैं तीन सही एक बटा में दो PERCENTAGE, तो आपका कितना हो जाएगा, एक सौ चालीस होगा, जो कि आपका ऑप्शन कौन सा करेक्ट है, बी आपका ऑप्शन सही है। ये कह रहा है कि सही उत्तर क्या होगा, तो सही उत्तर होगा आपका एक सौ क्या चालीस। तो उम्मीद होगी कि आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा, और समझ में आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं पच्चीस। तो कहता है क्या, कहता है कि दिनेश अपने आय का अस्सी प्रतिशत खर्च कर देता है, यदि उसकी आय में सोलह सही दो, दो बटा तीन PERCENTAGE की वृद्धि हो जाए तो उसके, उसके खर्च में जो है कि सैंतीस सही एक बटा में दो PERCENTAGE की वृद्धि हो जाती है, तो बताइए कि उसकी अब प्रतिशत बचत क्या है। यानी कि जो प्रतिशत आय, प्रतिशत बचत कह रहा है कि जो नई आपकी फाइंड हो रही है तो उसका PERCENTAGE कितना होगा, जितना आपका वह बचा रहा है तो उसका PERCENTAGE आपको निकालना है दोस्तों। तो कैसे फाइंड करेंगे जरा देखिएगा। तो मानते हैं कि दिनेश की प्रारंभिक आय, सुनिएगा, प्रारंभिक आय, तो मान लेते हैं कि दिनेश की प्रारंभिक आय सौ रुपया है, सौ रुपया, सुनिएगा एकदम बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। कितना रुपया है, सौ रुपया। और कह रहा है कि अपनी आय का तो सौ PERCENTAGE का अस्सी PERCENTAGE, सौ प्रतिशत का यानी सौ रुपए का अस्सी PERCENTAGE, तो सौ रुपए का यदि हम लोग अस्सी PERCENTAGE निकालते हैं तो अस्सी बटा में सौ होगा कि नहीं होगा, जीरो जीरो कट गया, जीरो जीरो, यानी कितना हुआ आठ कम आठ अस्सी, यानी कितना रुपया खर्च कर रहा है, अस्सी रुपया ना। तो जब प्रारंभिक आय सौ रुपया थी तो खर्च किया कितना दोस्तों, अस्सी रुपया खर्च किया। सुनिएगा, अस्सी रुपया खर्च किया ना। इसके बाद क्या कर रहा है वो देखिए, आय में सोलह सही एक बटा में दो PERCENTAGE की वृद्धि हो, तो अब आय में अब नया निकलना है ना, तो नया, नई आय, नया आय कर लीजिए ऐसे ही, ठीक है। तो नया आय कह रहा है कि आय में, तो आय पहले का सौ था, आय यह कह रहा है कि जो अय्या है, अय्या में कितना PERCENTAGE की वृद्धि हो रही है, सोलह सही दो बटा में तीन, अब बाटा में कितना होगा, सौ होगा कि नहीं होगा। पहले तो आय सौ की थी, आज सौ पर कितना PERCENTAGE जो वृद्धि कर रहा है उसको ऐड करेंगे पूरे सौ में, तभी तो पता चले कितना बढ़कर हो गया है, ठीक है। तो ये आपका हो जाए कितना, सौ से सौ हाई कट गया, तो आपका बचा क्या, देखिए सौ बचा, अब बाटा में आपका सोलह तिया, सोलह तिया अड़तालीस, अड़तालीस दो कितना, अड़तालीस दो पचास होगा कि नहीं, पचास बटा में कितना हो जाएगा तीन, तो आपका कितना बना देखिएगा, यह तीन सौ हुआ, और तीन सौ में पचास जोड़ दीजिए तीन सौ पचास, अब बाटा में कितना हुआ तीन, समझे हैं।
मल्टीप्लाई देख लीजिएगा, कहीं टेबल में गलत हो तो सोलह तिया अड़तालीस, अड़तालीस और दो कितना होगा, पचास होगा ना, यानी पचास बटा में तीन हुआ, इसको जोड़ा गया था इतना, यानी कि इसकी नई जो आय है इतना रुपया हो गया, ठीक है। अब जरा हम लोग आगे बढ़ते हैं, आगे क्या कह रहा है वो देखिए। अब कहता है कि खर्च का सैंतीस सही एक बटा में दो प्रतिशत की वृद्धि हो जाती है। अब देखिए नया खर्च ना, तो नया खर्च, तो नया खर्च आपका कितना हो जाएगा, पहले अस्सी था, अस्सी में जो है कि सैंतीस सही एक बटा में दो PERCENTAGE की वृद्धि हो रही है ना, तो अब देखिए प्रतिशत पहले कर लीजिए इसको, यह हो जाएगा अस्सी धन, यह हो जाएगा अस्सी गुणे, इसको चेंजिंग कर देंगे तो कितना हो जाएगा वो देखिए, अब यह हो जाएगा तीन दूनी के छः, नहीं दो सते चौदह, चौदह को चार हासिल एक, तीन दूनी के छः और एक कितना सात, और एक जुड़ जाएगा कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा पचहत्तर, यानी कि यह हो जाएगा पचहत्तर बटा में कितना दो, और गुणे कितना लगेगा सौ, PERCENTAGE है तो सौ लगेगा, ठीक है। अब इससे ये कट जाएगा, ठीक है, और जो है कि दो से ये चार कट जाएगा, दस बच गया, और फिर दो दूनी के चार हो जाएगा, दो पचे दस, और फिर पाँच से पचहत्तर की कटा देंगे तो कितना हो जाएगा पंद्रह, पंद्रह नहीं पाँच से कम पाँच हो जाएगा, और पाँच सत्ते पैंतीस, पंद्रह हो जाएगा, पंद्रह पचे पचहत्तर होता है ना, तो ये आपका हो गया कितना अस्सी प्लस ये हो जाएगा पंद्रह दूनी के कितना तीस, तो यह हो जाएगा कितना एक सौ दस, यानी कि नया खर्च आपका हो जाएगा कितना एक सौ दस रुपये का। तो ये कह रहा है कि बचत का PERCENTAGE कितना है, यानी कुल बचत जो कर रहा है उसका क्या, और कह रहा है कि उसकी प्रतिशत बचत क्या होगी, तो बचत देखते हैं कितना बचाता है। तो पहले था देखिए तीन सौ पचास बटा में कितना तीन, और खर्च कितना कर रहा है एक सौ दस रुपया, तो आपका कितना हो जाएगा बचत, तीन से इसमें गुणा करेंगे तो यह हो जाएगा तीन सौ पचास और माइनस यह हो जाएगा कितना तीन सौ तीस, अब बाटा में कितना हो जाएगा तीन, घटा दीजिए तो जीरो हो जाएगा, और पाँच में से जो है कि तीन घटेगा तो आपको कितना हो जाएगा दो, बाटा में कितना तीन, इसको डिवाइड कर दीजिए, बीस को डिवाइड करेंगे कितने से छः से, ठीक है, तो ये आपका हो जाएगा तीन से डिवाइड करेंगे तो छः तिरी अट्ठारह हुआ और ये आपका दो हो जाएगा और ये आपका हो जाएगा छः सही दो बटा में कितना, तीन, यानी कि छः सही दो बटा में तीन रुपया आपका क्या कर रहा है, बचत कर रहा है। ठीक है, आप लोग डिवाइड करके देख लेंगे। तो इसका मतलब इतना रुपया का तो बचत कर लिया, या नहीं है तो हम लोग छोड़ सकते हैं, इतना ही रुपया हम लोग रहने दें। अब इसका PERCENTAGE, तो बचत का PERCENTAGE प्रतिशत निकालेंगे तो आपका हो जाएगा प्रतिशत। क्या प्रतिशत फाइंड करना है तो प्रतिशत के लिए देखिए दो सौ सॉरी बीस बटा में तीन है ना, तो बीस बटा में तीन, अब बटा में टोटल आपका नया जो है आय कितना था तीन सौ पचास बटा में कितना तीन, आ गुणे इसका PERCENTAGE निकालना है तो PERCENTAGE का मतलब कितना, सौ से मल्टीप्लाई किया जाता है ना, यहाँ से हो जाएगा तीन से तीन क्या हुआ कट गया, एक जीरो से एक जीरो कट गया तो दो बटा में कितना हुआ पैंतीस, और गुणे कितना सौ। ठीक है, अब यहाँ से हो जाएगा यह कितना हो जाएगा दो सौ बटा में कितना पैंतीस। इसके बाद क्या कह रहा है, कह रहा है कि अब प्रतिशत की बचत क्या होगी, प्रतिशत बचत निकालना है, कटाइएगा तो यहाँ से हम लोग कटा लेंगे, यहीं से हम लोग डिवाइड कर दें तो पाँच सत्ते यह हो जाएगा क्या पैंतीस हो गया, ठीक है, और ये हो जाएगा पाँच दूनी के दस, बीस हो गया, और ये हो जाएगा क्या चालीस बटा में कितना सात। इसके बाद डिवाइड कर देंगे तो कितना होगा, देखिए चालीस को डिवाइड करेंगे यदि सात से तो सात पच्चीस पैंतीस होगा कि नहीं होगा, पाँच होगा, एक पाँच सही पाँच बटा में कितना हो गया सात, पाँच सही पाँच बटा में कितना सात, पाँच सही पाँच बटा में सात PERCENTAGE, यानी कि कुल बचत जो प्रतिशत में यदि बचत फाइंड करेंगे तो कुल बचत का जो PERCENTAGE यदि निकालेंगे तो हम लोग का हो जाएगा पाँच सही पाँच बटा में कितना सात, जो कि आपका पच्चीस का जो है कि ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है, डी आपका ऑप्शन नंबर करेक्ट है। तो पाँच सही पाँच बटे में कितना सात। तो उम्मीद होगी कि आपको ये समझ में आया है आपको क्या क्या फाइंड करना है। पहले प्रारंभिक आय था, खर्च निकाला गया था और खर्च का जो है कि नया में जो वृद्धि हो रही है वो निकाला गया था, उसके बाद नया खर्च कितना हो रहा है और नया आय में, आय में से टोटल खर्च आपका फिर निकाल दिया गया है, तो आपका बचा है कि टोटल बचत कितना कर रहा है। और इस बचत का जो है PERCENTAGE यदि निकालेंगे तो कुल बचत चाहिए और कुल कमाई कितना हो रहा है नया वो, और उसके बाद क्या गुणे सौ, ठीक है, तो आपका फाइंड हुआ है पाँच सही पाँच बटा में कितना सात। चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर छब्बीस। प्रश्न नंबर छब्बीस कहता क्या है, ध्यान से देखिएगा। कहता है कि ए की मासिक आय बी की मासिक आय से साठ PERCENTAGE और सी की मासिक आय, सी की मासिक आय की बीस प्रतिशत है। यदि बी की मासिक आय यानी कि अठहत्तर हजार हो तो सी की मासिक आय कितनी होगी, कि यानी कि सी की मासिक आय जो है कि पूछ रहा है आपसे कितना होगा, जो कि पूछा गया था दो हज़ार बारह में। तो चलिए हम लोग सोल्यूशन करके देखते हैं। तो ए की मासिक आय का, ए की मासिक आय जो है बी की मासिक आय का जो है कि साठ PERCENTAGE। तो देखिएगा यहाँ पर लिखेंगे कि ए की मासिक आय, ठीक है, ए की मासिक आय बराबर बी की मासिक आय का कितना PERCENTAGE बोल रहा है, साठ प्रतिशत। कितना प्रतिशत, सात, साठ प्रतिशत। लेकिन हम लोग को फाइंड हुआ है कि बी का जो मासिक आय है, बी का मासिक आय आपसे दिया है कितना, अठहत्तर हजार। ठीक है, अठहत्तर हजार दिया है ना। तो चलिए फाइंड करते हैं यहाँ पे। तो आपका बी के मासिक आय का यानी कि अठहत्तर हजार दिया है और गुणे कितना, साठ PERCENTAGE है, तो साठ बटे में कितना, सौ। कुछ नहीं किए हैं हम, यानी कि जो आपसे आपका जो एक प्रश्न में दिया है वही आपका प्रोसेस जो है कि चला है। तो ये जीरो जीरो कट गया, जीरो से क्या जीरो मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा जीरो जीरो जो छः आठ है, आ, छः आठ है अड़तालीस, अड़तालीस कितना आठ हासिल चार। ठीक है, छः सात बयालीस, बयालीस चार कितना हो जाएगा, बयालीस चार छियालीस, यानी कि यह हो गया कितना अड़सठ है, छियालीस हजार कितना आठ सौ, इतना रुपया। ठीक है, अब इसके बाद कह रहा है कि सी की मासिक आय कितनी होगी। अब कह रहा है कि सी की मासिक, ए की मासिक आय, बी की मासिक साठ प्रतिशत और सी की मासिक आय का एक सौ बीस प्रतिशत है। तो सी की मासिक आय का एक सौ बीस प्रतिशत ना, तो यहाँ पर हम ले रहे हैं ए की मासिक आय, मासिक आय जो है, फिर कह रहा था प्रश्न में कि सी की मासिक आय के बराबर था ना, तो सी की मासिक आय, सी की मासिक, मासिक आय, आय का कितना प्रतिशत, एक सौ बीस PERCENTAGE। ठीक है, एक सौ बीस प्रतिशत ना। चलिए, तो ए की मासिक आय कितना फाइंड हुआ है, छियालीस हजार कितना, आठ सौ। क्लियर है। इसके बाद सी का जो कह रहा है कि बीस प्रतिशत, एक बार एक सौ बीस बटा में कितना, सौ, सी का मान फाइंड करना है ना, तो इससे ये क्या होगा, कट जाएगा। ठीक है, इसके बाद दो छः के बारह, दो पच्चीस क्या दस, तो पाँच से मल्टीप्लाई कर दीजिए इसमें जीरो जीरो और पाँच आठ चालीस को शून्य हासिल चार हुआ, और पाँच छः के तीस, तीस, तीस चार चौंतीस को चार हासिल तीन हुआ, और यह हो जाएगा चार पच्चे, सॉरी चार चौको, नहीं पाँच चौको बीस, और बीस सात तीन तेईस। ठीक है, और इजकल टू है सी गुणे कितना छः, तो छः से इसमें डिवाइड कर दीजिए तो यह हो जाएगा क्या तेईस हजार, यानी कि इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, यानी कि दो लाख चौंतीस हजार बटा में कितना छः इजकल टू क्या सी। यहाँ से डिवाइड कर देंगे तो क्या मिलेगा वो देखिए, डिवाइड यहाँ से हम लोग कर देंगे दो तीन चार जीरो जीरो जीरो। ठीक है, छः से डिवाइड करेंगे तो आपका हो जाएगा छः तिरी अठारह, तेरह में से आठ घटेगा पाँच होगा, यह एक में से घटेगा ज़ीरो, यह हो जाएगा चार, तो यह हो जाएगा छः सत्ते बयालीस हुआ, छः अड़तालीस, छः नवा चौवन हुआ, छः अड़तालीस, छः आठ है अड़तालीस, यानी कि हो जाए क्या अड़तालीस, छः नवा चौवन, छः नवा चौवन, ठीक है, ये कट गया, तीन जीरो बढ़ गया, तो इसमें तीन जीरो क्या करेंगे बढ़ा देंगे, यानी कि आपका कितना हो गया टोटल उनतालीस सौ, यानी कि ये कितना हुआ उनतालीस सौ हुआ, कितना उनतालीस सौ, यानी कि सी की जो मासिक आय है कितना है उनतालीस हजार, उनतालीस सौ नहीं है उनतालीस हजार, ठीक है। तो आपका ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है, सी की मासिक आय बी, यानी कि आपका कितना है उनतालीस हजार, यानी कि सी की मासिक आय जो हो जाएगी ऑप्शन नंबर छब्बीस था बी, यानी कि उनतालीस हजार, सी की मासिक आय कितनी है उनतालीस हजार। क्या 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 हुआ है देखिए, पहले कह रहा था कि बी की मासिक जो आय है, बी के सॉरी ए की मासिक जो आय थी, बी की मासिक आय का साठ PERCENTAGE था, लेकिन कह रहा था कि सी के मासिक आय का कितना PERCENTAGE था बीस प्रतिशत, ठीक है। तो बी की मासिक आय दिया था अठहत्तर हजार, तो अठहत्तर हजार हम लोग लिए हैं, इसका बीस प्रतिशत सॉरी साठ प्रतिशत निकाला गया तो इतना हो गया ए के लिए, ठीक है। लेकिन एक बार और कह रहा था कि ए की जो मासिक आय है सी सी की मासिक आय का कितना एक सौ बीस प्रतिशत, तो सी की मासिक आय का पूछ रहा है ना, तो ए का मालूम हो गया है तो सी का आसानी से हम लोग निकाल सकते हैं एक सौ बीस करके, ये आपका क्या रहा जो है कि प्रोसेस रहा, ठीक है। चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर सत्ताईस में आपको क्या करना है। तो देखते हैं प्रश्न नंबर सत्ताईस आपसे कह क्या रहा है, जरा प्रश्न पढ़िएगा। कहता है कि प्रदीप के इतिहास में प्राप्तांक गणित में उसके अंकों के 60 प्रतिशत के बराबर है तथा गणित में उसके अंक उस उससे यानी कि उसे अंक उसे भौतिक में मिले अंकों के, आप लोग जो एक प्रश्न मिलाते रहिएगा, थोड़ा पढ़ने में परेशानी हो रही है, साठ PERCENTAGE PERCENTAGE के बराबर है। यदि तीनों विषयों में उसके कुल प्राप्त प्राप्तांक एक सौ सैंतालीस हो तो इतिहास में उसके कितने अंक हैं, जो कि आपका ऑप्शन भी दिया गया है, पूछा गया था 2000 जो है कि चौदह में, ठीक है। चलिए आते हैं सैम्पल पे, आते हैं हम लोग ब्लैक बोर्ड पे कि कैसे सोल्यूशन करेंगे। देखिए कहता है कि प्रदीप के इतिहास के प्राप्तांक, तो हिस्ट्री का प्राप्तांक जो है, हिस्ट्री का प्राप्तांक कह रहा है कि मैथ के प्राप्तांक से कितना PERCENTAGE, साठ PERCENTAGE, तो साठ PERCENTAGE हम लोग कर दिए तो हिस्ट्री बराबर हो जाएगी। देखिए प्रथम शर्तानुसार हम लोग लेकर चल रहे हैं जो कहा है, ठीक ना, ये कौथी शर्त अनुसार है? प्रथम कहता है कि इतिहास जो है मैथ के प्राप्तांक से साठ PERCENTAGE, तो मैथ आपका हो जाएगा और साठ का मतलब छः बटा में सौ होगा कि नहीं, सॉरी साठ बटा में सौ होगा, जीरो से जीरो कट गया और दो तिहाई छः हुआ और दो पाँच कितना हुआ, यानी कि यच बराबर हो जाएगा यम, थ्री बच गया ना तो थ्री यम बटा में कितना पाँच, यानी कि हिस्ट्री का हो गया तीन यम बटा में कितना पाँच। अभी तो पहला शर्त था ना, अब जरा आ जाओ दूसरे में आते हैं। अब देखिएगा कहता है कि गणित में उसके अंक भौतिक में, गणित है ना तो जरा मैथ का यहाँ से हम निकाल लेते हैं पहले मैथ का। तो मैथ का निकालेंगे तो यह हो जाएगा पाँच एच बराबर कितना हो जाएगा थ्री मैथ हो जाएगा, तो मैथ का गुणांक तीन है तो हटाइए वहां से, तो यम बराबर हो जाएगा, यहाँ से हम लोग इधर लिख लेंगे तो यहाँ से यम बराबर हो जाएगा तीन गुणांक है, यम गुणांक तीन है तो गुणांक हटाएंगे तो यह हो जाएगा पाँच एच बटा में कितना तीन, यानी कि हाई यम का मान निकला ना, यानी कि मैथ वाला निकल गया है पाँच एच बटा में कितना तीन। समझ में आया ना। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, क्या कह रहा है, कहता है कि गणित में उसके अंक उससे भौतिक में मिले अंक से साठ। अब दूसरी बार क्या कह रहा है वो देखिए, कहता है कि गणित में मिले अंक यानी कि मैथ वाला जो अंक है फिजिक्स वाले अंक से कितना PERCENTAGE, साठ PERCENTAGE, तो आपका यह हो जाएगा यम बराबर हो जाएगा, अब यम का मान निकल चुका है ना, यम का मान कितना है पाँच एच बटा में तीन, अब बराबर फिजिक्स का कितना है साठ बटा साठ PERCENTAGE, यानी कि साठ बटा में कितना सौ, इससे यह कट गया। अब कटाइएगा इसको तो दो तिहाई छः हुआ और यह हो जाएगा दो पाँच कितना दस। तो यहाँ से हम लोग का क्या मिला वो देखिए, मल्टीप्लाई करते हैं तो पाँच पचे पच्चीस हो जाएगा यच, आप बाटा में आपका हो जाएगा तीन तिली के नौ, आप बराबर कितना, ये फिजिक्स है, ठीक है। तो कहता है क्या, कह रहा है कि यदि साठ PERCENTAGE के बराबर है तो यदि तीनों विषयों में कुल जो है कि एक सौ सैंतालीस हो तो इतिहास आपसे पूछा है क्या, हिस्ट्री का मान पूछा है भाई, किसका पूछा है, हिस्ट्री का पूछ रहा है कि हिस्ट्री में जो प्राप्तांक था हिस्ट्री का प्राप्तांक जो है कितना है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे। तीसरी प्रक्रिया में हम लोग को ये दे रहा है कि तीनों का प्राप्तांक, किसका, तीनों का प्राप्तांक, तो तीनों का प्राप्तांक आपका क्या क्या है वो देखिए, कह रहा है फिजिक्स का, मैथ का और किसका, हिस्ट्री का यदि प्राप्तांक यदि जोड़ा जाता है तो टोटल आपका कितना होता है, एक सौ सैंतालीस होता है, ठीक है, एक सौ सैंतालीस। तो जरा हम मान पुट करते हैं, फिजिक्स वाला मान कितना है जो आपका है पच्चीस एच बटा में कितना नौ, मैथ वाला कितना है मैथ वाला ये था, यानी कि पाँच एच बटा में कितना? तीन, और प्लस एच का तो एच है ही है, बराबर एक सौ कितना? सैंतालीस। क्योंकि आपसे हिस्ट्री का ही पूछा है, किसका पूछा है? हिस्ट्री का पूछा है, तो बस वही कुछ नहीं है, हर एक मानकर एलसीएम ले लीजिए, तो इसका एलसीएम नौ हो जाएगा, नौ से नौ कट जाएगा, आपका हो जाएगा पच्चीस हिस्ट्री प्लस तीन तिली के नौ, तीन हुआ, और तीन पचे कितना? पंद्रह हिस्ट्री, और प्लस क्या? एक नौ में नौ और नौ एच, और बराबर कितना? एक सौ सैंतालीस बटा कितना? एक। ठीक है, प्रोसेस बढ़ गया ना। ऐड कीजिएगा पाँच पाँच दस, और दस और नौ कितना हो जाएगा? उन्नीस को नौ हासिल कितना हुआ? एक हुआ। अब देखिए दो और एक तीन, तीन और एक हासिल कितना हुआ? चार, अब बटा में कितना हो गया? नौ। हिस्ट्री is equal to आपका हो जाएगा एक सौ कितना? सैंतालीस। अब यहाँ से हम लोग तिरिया क्या कर देंगे? मल्टीप्लाई कर देंगे, तो यहाँ से आपका एच बराबर हो जाएगा, ये यहाँ पर चला जाएगा, इससे इसमें मल्टीप्लाई हो जाएगी, तो आपका हो जाएगा नौ सात तिरसठ को तीन हुआ, हासिल छः हुआ, ठीक है। अब नौ सात तिरसठ को तीन हासिल छः, और नौ चौक को छत्तीस, छत्तीस और छः कितना हो जाएगा? बयालीस, छत्तीस और छः कितना हो जाएगा? बयालीस को दो हासिल कितना हो गया? चार, नौ एकम नौ, नौ चार कितना हुआ? तेरह, अब बाटा में कितना? उनचास। अब हम लोग जो है उनचास से जो है कि इसमें हम लोग क्या करेंगे? डिवाइड कर देंगे, तो उनचास से हम लोग डिवाइड करेंगे तेरह सौ तेईस में, तो आपका मिलेगा क्या हो देखिए यह हो जाएगा चार तीन बारह, उनचास का टेबल याद नहीं है, तीन से चार से दीजिए तो चार तीन बारह हो गया। अब देखिए और तीन नौ सत्ताईस को सात हासिल दो हुआ, और तीन चौक को बारह, बारह दो चौदह हो जाए, यानी कि अधिक हो जा रहा है, एक बार ले चलिए दो बार, ठीक है। और दो नौ अठारह को आठ हासिल एक हुआ, दो चौक को आठ और कितना? नौ, बारह में से आठ घटा दीजिए चार हो गया, ये चार बचा, सॉरी दो बचा, बारह में से नौ घटेगा कितना? चार, ये तीन हो गया। अब एक बार भाग जाएगी नहीं, अब कवर हो जाएगा। यहाँ पर बारह में से जब नौ घटा है तो तीन नौ होगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग चार से भाग देंगे इसमें, तब तो ये हो जाएगा कितना? सात बार ले चलिए, तो ये हो जाएगा सात नौ तिरसठ को तीन हासिल छः हुआ, सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस और चार कितना हो जाएगा? चौंतीस, यानी कि हो गया कितना? सत्ताईस, is equal to कितना हो गया? सत्ताईस हुआ। यानी कि जो हिस्ट्री का जो प्राप्तांक है, पूछ रहा था कि आपसे पूछ रहा था कि हिस्ट्री का, हिस्ट्री में उसने कितने अंक प्राप्त किए, तो हिस्ट्री में आप कितने अंक प्राप्त किए हैं? सत्ताईस, जो कि ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है? ए आपका ऑप्शन जो है करेक्ट है, आपको कितना हुआ? सत्ताईस। क्लियर हुआ। चलिए आगे देखते हैं प्रश्न नंबर अट्ठाईस। तो चलिए प्रश्न नंबर अट्ठाईस आपका कह क्या रहा है, जरा ध्यान से देखिएगा। प्रश्न नंबर अट्ठाईस में आपको जो है कि प्रश्न कह क्या रहा है, देखिए स्क्रीन पे दिख रहा है, आप लोग ध्यान से देखिए और पढ़ते रहिएगा आपसे क्या पूछा है।
कहता है कि दो संख्याएँ तीसरी, यानी कि दो संख्याएँ तीसरी संख्या से 20 प्रतिशत व 25 प्रतिशत छोटी है। ठीक है, दो संख्याएँ तीसरी संख्या से 30 प्रतिशत और जो है नहीं 20 प्रतिशत और 25 प्रतिशत छोटी है तो कितने प्रतिशत दूसरी संख्या पहली संख्या से छोटी होगी। तो मान लेंगे कि हम लोग कि माना तीसरी जो संख्या है, मान लेते हैं तीसरी संख्या कितनी है, सौ है। ठीक है, मान लेते हैं तीसरी संख्या कितनी है, सौ। ठीक है, तो इसके बाद कह रहा है कि तीसरी संख्या से 20 प्रतिशत व जो है कि 25 प्रतिशत छोटी है, तो पहली संख्या ले लेते हैं। पहली संख्या कितना प्रतिशत छोटी है, 20 प्रतिशत। तो देखिएगा पहले तो 100 था ना, 100 पहले अंक है, और 100 का यदि 20 प्रतिशत निकालते हैं तो 20 मिलेगा ना, क्योंकि 100 का यदि 20 प्रतिशत हम लोग निकालते हैं तो 20 बटा में 100 यानी कितना मिला, 20। तो यानी कि 20 प्रतिशत जब कम है तो आपका कितना हो जाएगा टोटल, 80। ठीक है, समझ में आ रहा है। इसके बाद दूसरी संख्या की बात करें और तीसरी से कह रहा है कि ये दूसरी जो संख्या है क PERCENTAGE कम है, 25 प्रतिशत, तो आपका हो जाएगा कितना, अब इसमें से घटा देंगे पच्चीस, सौ में से जो एक पच्चीस घटाएँगे तो कितना हो जाएगा, पचहत्तर। समझ में आ रहा है। अब ये कह रहा है क्या, कह रहा है कि पहली संख्या यानी दूसरी संख्या से पहली संख्या से छोटी है तो कितने प्रतिशत छोटी है। तो देखिए पहली संख्या दूसरी संख्या कह रहा है कि दूसरी संख्या पहली से, जो दूसरी ये संख्या है पहली से कितना प्रतिशत छोटा है, तो आपका देखिए कितना कम है, पांच। तो 80 पर पांच कम हो रहा है ना, तो लिखेंगे यहाँ पर कि 80 पर पांच कम है। ठीक है, जब उसका 80 हो रहा है तो इसका पांच कम हो रहा है कि नहीं हो रहा है, हो रहा है ना, क्योंकि 80 में से 75 घटाएंगे तो पांच मिलेगा, पांच कम हो रहा है। तो 80 पर जब पांच कम है तो 80 पर जब कितना कम है, पांच, पहले छोटी है ना तो पांच छोटी कर लीजिए इसको, पांच छोटी है तो 80 पर पांच छोटी है तो एक पर निकालेंगे तो पांच बटा में कितना, 80, पांच बटा में कितना निकालेंगे, 80। नहीं समझ में आ रहा है, एक बार और, अभी एक बार और रिपीट कर रहा हूं। तो इसके बाद यदि 100 पर निकालते हैं तो हम लोग का हो जाएगा 100 गुणे पांच बटा में कितना, 80। ठीक है, तो यह हो जाएगा जीरो जीरो क्या हुआ, कट गया, तो यह हो जाएगा दो पच्चे दस और दो दूने दो चौके क्या आठ, तो यानी कि यह हो जाएगा कितना, पाँच पच्चे पच्चीस बटा में कितना, चार हुआ कि नहीं हुआ, पच्चीस बटा में कितना हो गया, चार, तो ये कटा दिए हैं, सौ हो गया।
और ये एक कटा है ना, मिस्टेक हो गया। यहाँ से यह हो जाएगा पाँच बटा में कितना, अस्सी और गुणे कितना, सौ, क्योंकि अस्सी पर पाँच छोटी हो रही है, एक पर निकालेंगे तो पाँच बटा में अस्सी हो जाएगा, इसलिए सौ पर निकालेंगे तो यह हो जाएगा पाँच बटा में अस्सी और गुणे क्या, सौ। PERCENTAGE फाइंड करना है तो जीरो से एक जीरो क्या हुआ, कट गया, तो यह हो जाएगा कितना, देखिए दो पच्चीस दस और दो चौके क्या आठ, ठीक है, पच्चीस बटा में चार हो जाएगा। यदि हम लोग इसको डिवाइड कर दें तो डिवाइड कर देंगे कितना हो जाएगा, चार छः के चौबीस हो जाएगा और चौबीस में से घटेगा यानी कि एक, यानी कि यह हो जाएगा छः सही एक बटा में कितना, चार PERCENTAGE, जो कि आपका ऑप्शन नंबर कितना है, डी आपका ऑप्शन नंबर करेक्ट है, यानी कि यह हो जाएगा छः सही एक बटा में जो है कि चार PERCENTAGE, यानी कि जो है कि छोटी संख्या, बड़ी जो संख्या है दूसरी जो संख्या है छोटी संख्या से इतना PERCENTAGE क्या है, कम। कमी ने पूछा है, यानी पहली कह रहा है कि कितने प्रतिशत दूसरी संख्या पहली संख्या से छोटी है, तो कितना प्रतिशत छोटी हो रही है, छह सही एक बटे में कितना, चार। अब एक बार और रिपीट कर दे रहा हूँ, कह रहा है तीसरी संख्या मान लेते हैं सौ है, तो तीसरी संख्या का कह रहा है कि पहली जो संख्या बीस प्रतिशत कम है तीसरी का तो अस्सी हो जाएगी, दूसरी संख्या पच्चीस प्रतिशत कम है तो आपका क्या हो गया, पचहत्तर। कह रहा है कि दोनों का अंतर कितना है, तो अंतर कितने का हो रहा है, पाँच, यानी कि जो दूसरी संख्या है पहले से कितनी कम है, पाँच कम है, तो जब अस्सी हो रहा है तो अस्सी पर ये पाँच छोटी है ना, अस्सी पर कितना छोटी है, पाँच, तो इसलिए हम लोग एक पर निकालेंगे तो पाँच बटा में अस्सी, और PERCENTAGE का मतलब सौ, इस सौ पर निकालते हैं तो आपका हो जाए कितना, पाँच बटा में अस्सी गुणे क्या सौ, तो ये पच्चीस बटा में चार, यानी डिवाइड किए हैं किए हैं तो छः सही एक बटा में कितना हुआ, चार, छः सही एक बटा में क्या, चार। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा है कमेंट करके हमें जरूर बताते रहिएगा। उम्मीद है कि आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा। यदि वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर जरूर कर दीजिएगा। इस तरह से हमारे साथ जुड़े रहिएगा। प्रत्येक दिन सुबह छः बजे हम आपके साथ हाजिर होंगे। तो चलिए आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में। अगली प्रश्नावली जो है कि शुरू की जाएगी, यानी कि अगला अध्याय ग्यारह होगा जो कि आपका लाभ और हानि है। तो इस तरह से हमारे साथ जुड़े रहिएगा और प्रत्येक दिन जो है कि सुबह छः बजे हमारे साथ जुड़े रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।